चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः। श्रीगुरुभ्यो नमः। नमः शङ्करशारदाभ्यां। प्रेयोभ्यः साहित्यम् अधीतिभ्यः सर्वेभ्यः शुभं मदीयम्। वयं सुललितं पवित्रं विशुद्धं च भक्तिपरकं शिवपुराणात् उद्धृतं च महाकवि कालिदासप्रणीतं kumarsambhavam तत्रस्थ तत्रत्यं पञ्चमसर्गं पार्वती तपस्या विषयपरं पठन्तः स्मः। अस्माभिः पार्वत्याः मानससङ्कल्पात् आरब्धां प्रवर्तन मार्गरतां तपस्यां पठन्तः स्मः। पूर्वम् अस्माभिः इदं ज्ञातं यत् एषा गौरी शिवं वरत्वेन प्राप्तुं तत्परा, सा कथं बहुभिः विघ्नैः प्रतार्यमाणापि तपसः न विचलति, सा च वृष्टियुक्त वायुयुक्त वृष्टिषु आरात्रं तपस्यां करोति, तस्याः तपस्यायाः प्रमापिकाः तदानीन्तनाः रात्रयः सन्ति इति खलु ज्ञातवन्तः। अद्य यः विषयः अस्ति स एव तदनुषाङ्गिकः विषयः, हम्म, तद् आनुषाङ्गिकः विषयः एव। सा पार्वती तपस्या वेलायां वर्तमाना कथं युगकालं यापयन्ती अस्ति, नाम कथं सा तपस्यया साकं तपसा साकं वा कथं दिनं यापयति, कथं रात्रिः च यापयति इति कविः उक्तिवैचित्र्येण विवरीतुम् इच्छति। अस्तु, वयं प्रवर्तामहे। अद्य षड्विंशतितमः श्लोकः अस्ति। आम्, निनाय सात्यन्तहिमोत्किरानिलाः सहस्य रात्रिरुदवास तत्परा परस्पराक्रन्दिनि चक्रवाकयोः पुरो वियुक्ते मिथुने कृपावती इति। पदच्छेदः भवति निनाय सा अत्यन्तं हिमोत्किरानिलाः सहस्य रात्रिः उद्वासतत्परा परस्पराक्रन्दिनी चक्रवाकयोः मिथुने पुरो पुरः वियुक्ते मिथुने कृपावती। एवम् अत्र सन्धिस्थलं यदि चिनुमः, सा अत्यन्त सात्यन्त हिम उत्किर हिम उत्किर हिमोत्किर उत्किर अनिला अनिलाः उत्किरानिलाः, एवं दीर्घसन्धिस्थलानि अत्र त्रीणि वर्तन्ते। अकः सवर्णे दीर्घः इति पाणिनीयसूत्रेण अत्र दीर्घसन्धिकार्यं विहितं वर्तते। परस्पर आक्रन्दिनी अत्रापि दीर्घसन्धिः। एवम् अधुना पदपरिचयो भवतु इति कृत्वा तदर्थं व्याप्रिये। निनाय इत्याकारं यत् पदं णि प्राप्तौ एवं भूतात् धातोः नयति नयतः नयन्ति लट् लकार रूपाणि भवन्ति। तद्वत् परोक्षार्थे लिट् लकारे निनाय निन्यतुः निन्युः एवं विधानि रूपाणि भवन्ति। नी धातोः लिट् लकार निन्या हा, निनाय इति धातुरयम् उभयपदी वर्तते। परस्मैपदी धातोः नी धातोः लिट् लकारे निनाय आत्मनेपदी भवति निन्ये निन्याति निन्निरे। एवम् इदानीं सा तच्छब्दस्य स्त्रीलिंगे प्रथमा विभक्तौ एकवचने भवति सा पार्वती सूचकं पदमिदम्। अत्यन्तम् अत्यंत हिमोत्किरानिलाः अत्यन्तम् अत्यन्तम् इति अव्ययपदं वर्तते। अत्यन्तम् इति पदस्य हिमोत्किरानिलाः इति पदेन सह समासः वर्तते। पदमिदं विशुद्धं भवति अत्यन्त हिमोत्किरानिलाः इति।
अत्यन्तम् इति नपुंसक लिंगे भवति। अत्यन्तम् इति। हिमोत्किरानिलाः, हिमशब्दः हिमः हिमम् एवं भवति। तत्र उत्किरानिला, उत्किरानिलाः, उत्किर इति शब्दः, उत उपसर्ग, उत इति उपसर्ग उपसर्ग पूर्वः क्री दीर्घ क्री क्री विक्षेपे इति धातोः क प्रत्ययः भवति कर्तुः अर्थे। उत्किरन्ति इति उत्किराः, तस्य अर्थः उत्क्षेपकाः। अनिलाः, अनिल शब्दः वायुवाचकः अकारान्तः अनिलाः। अत्यंत हिमोत्किरानिलाः इति पदस्य अर्थः अन्यार्थः वर्तते रात्रिरूपाः। रात्रिः इति यत् पदं वर्तते द्वितीया विभक्तौ बहुवचने, तस्य पदस्य बहुव्रीहि समास विशेषणभूतं पदं वर्तते। हम्म? तो अत्र अत्यंत हिमोत्किरानिल इति पदं बहुव्रीहि समासे, अतः आकारान्तः स्त्रीलिंग लिंगः द्वितीया विभक्तौ बहुवचनान्तः इति शब्दः। हम्म? सा अत्यंत हिमोत्किरानिलाः। तदनन्तरं सहस्य रात्रिः, सहस्य रात्रिः, सहस्य इति शब्दः मास विशेषवाचकः, पौष मास, पौष मास इति पूष इति कथ्यते हिन्द्यां, तो पौष मास वाचकः सहस्य। सहस्य इति शब्दः अकारान्तः पुल्लिङ्गः। रात्रिः, रात्रि इति शब्दः इकारान्तोपि वर्तते, ह्रस्व इकारान्तोपि दीर्घ ईकारान्तो, इकारान्तः ईकारान्तः स्त्रीलिङ्गकः शब्दः। रात्रिर्गमिष्यति इति। तो अत्र दीर्घत्वमपि प्राप्यते। रात्रिः नदी शब्दवत् चलति, यदि दीर्घ इकारान्तः शब्दवती नदी शब्दवत् द्वितीया विभक्तौ बहुवचने रात्रिः।
उदवास रात्रिः अस्ति, उदवास तत्परा। उदवास तत्परा इति समस्तः शब्दः उदके वासः, उदकम् इति जलम्, उदकम् इति शब्दः नपुंसक लिङ्गकः अकारान्तः उदकं जलं, तत्र वासः। वासा नाम वासकरणक्रिया, वासः। वस आवासे धातोः वसने घञ् प्रत्ययः क्रियते वासः इति। उदवासः। तत्र तत्परा वर्तते। तत्परा इति शब्दः आकारान्तः भवति, विशेष विशेषणभूतः। अत्र आकारान्तः स्त्रीलिङ्गकः रमा शब्दवत्। एवम् एवम् एतेषां परिचयः भवति। इदानीं परस्पराक्रन्दिनी चक्रवाकयोः मिथुने। चक्रवाकयोः, चक्रवाकयोः इति शब्दः, चक्रवाक इति पदं भवति। हम्म? चक्रवाक इति पितृ इति शब्दः, पितरौ। चक्रवाकी वर्तते, चक्रवाकः वर्तते, द्वयोः एकशेषेण रूपं भवति चक्रवाकः। तत्र द्वितीया, तत्र चक्रवा चक्रवाक इति शब्दः अकारान्तः पुल्लिङ्गः, चक्रवाकी चक्रवाकवाचकः, षष्ठी विभक्तौ द्विवचने चक्रवाकयोः रामयोः इति। हम्म? एवं मिथुने, मिथुनम् इति शब्दः नपुंसकलिङ्गकः द्वन्द्ववाचकः अथवा युगलवाचकः, जोड़ा इति कथ्यते युगलवाचकः शब्दः मिथुनम्। अत्र मिथुनम् अकारान्तः नपुंसकलिङ्गकः सप्तमी विभक्तौ एकवचने मिथुने इति युगले। परस्पराक्रन्दिनी, परस्पर इति शब्दः वर्तते, परस्परम् अव्ययमेव, और आक्रन्दिनी आंग उपसर्ग पूर्वक क्रंद धातोः क्रंद विक्रोशे णिनि प्रत्ययेन आक्रन्दी इति शब्दः भवति पुल्लिंगे। आक्रन्दी, आक्रन्दिनौ, आक्रन्दिनः। हम्म? एवं किन्तु अत्र मिथुनमिति पदं वर्तते, अतः आक्रन्दी, आक्रन्दीनि, आक्रन्, वस्तु वस्तुनि वस्तूनि, दधि दधिनी दधीन, आक्रन्द, हाँ, आक्रन्दी, आक्रन्दिनी, आक्रन्दीनि एवं रूपाणि भवन्ति नपुंसक। स्त्रीलिंगे भवति आक्रन्दिनी नदी शब्द। तो अत्र आंग उपसर्गपूर्वक क्रंद धातुः णिनि प्रत्ययः, आक्रन्दी इति प्रकृतिः भवति, मूलशब्दः। नपुंसकलिंगकः भवति। अत्र सप्तमी विभक्तौ एकवचने आक्रन्दिनी। परस्परम् इति पदम् अव्ययं भवति। परः परः इति सर्वनाम शब्दः, द्वयोः शब्दयोः किं वर्तते परस्परक्रियार्थम् अत्र अव्ययम् एव पदं सिद्ध्यति। अन्योन्यं परस्परम् इतरेतरम् एवं परस्परम् इति पदम् अव्ययं भवति। हम्म? परस्परम् एतेन शब्देन आक्रन्दिनी इति शब्द, शब्दस्य समासः। परस्परम् आक्रन्दिनी चक्रवाकयोः मिथुने। इदानीं पुरोवियुक्ते मिथुने कृपावती, कृपा अस्ति अस्याम् इति कृपावती। कृपा शब्दात् मतुप् प्रत्ययः, तदुत्तरं च ङिप् प्रत्ययः। कृपावती नदी शब्दवत् प्रथमा विभक्तौ एकवचने। मिथुने जायते। वियुक्ते वियुपसर्गपूर्वः युजुर्योगे धातोः त प्रत्ययेन वियुक्तं भवति। एवं तत्र सप्तमी विभक्तौ एकवचने वियुक्ति। पुरः इति अव्यय शब्दः, सम्मुखे अग्रे इति इत्यर्थवाचकः। एवं भवति पद परिचयः। अधुना अन्वयः भवति। पश्यामः अन्वयः कथं भवति। अत्र क्रियापदं ज्ञायेत तर्हि अन्वयज्ञानमपि स्वतः जायते। निनाय इति क्रियापदं प्रधानं क्रियापदं वर्तते, तस्याः कर्तृपदं सा इति वर्तते, तस्यापि, तस्यापि कर्तृपदस्य विशेषणानि सन्ति, कर्मपदमपि वर्तते द्वितीयान्तं, तस्य कर्मपदस्य विशेषणानि अपि सन्ति। हम्म? पश्यन्तु, सा निनाय इति किं निनाय? कर्मपदस्य आकांक्षा भवति रात्रिः।
कस्य रात्रिः निनाय? सहस्य, सहस्यस्य एवं समासः वर्तते सहस्ररात्रिः। हम्म। कीदृश्यः रात् कीदृश्यः रात्रयः? पुनः विशेषणं वर्तते अत्यंत हिमोत्किरानिलाः सहस्य रात्रिः निनाय। का निनाय? उदवास तत्परा। पुनः पुरः वियुक्ते चक्रवाकयोः, हा पुरः वियुक्ते परस्पर परस्पराक्रन्दिनी चक्रवाकयोः मिथुने कृपावती। हम्म? एवं निनाय, एवं भवति अन्वयः। तो सा अत्यंत हिमोत्किरानिलाः सहस्ररात्रिः उदवास तत्परा पुरः वियुक्ते परस्पराक्रन्दिनी चक्रवाकयोः मिथुने कृपावती निनाय, एवं अन्वयः भवति। अन्वये कृते सति व्याख्यानं क्रियते। अत्र क्रियापदं निनाय कर्तृपदं सा इति, कर्मपदं रात्रिः इति। इदमेव वाक्यं वर्तते। अन्यः अवशिष्टः सर्वोऽपि भागः तदन्तर्हितः कर्मपदस्य विशेषणतया, कर्तृपदस्य विशेषणतया, क्रियापदस्य च विशेषणतया एव वर्तते, अन्यत् किमपि नास्ति। अतः तया पद्धत्या अन्वयः मया कारितः। हम्म। सा सा इत्यनेन उक्तायाः पार्वत्याः एव परामर्शः भवति। उक्ता कीदृशी आसीत् पार्वती? कथं भूता अस्माभिः पार्वती दृष्टा? निरन्तरासु खलु अन्तर्वातवृष्टिषु एवं निरंतर प्रवाहमानासु वायुयुक्त वृष्टिषु या असंवृत स्थाने उपवेशनं करोति, शयनं च शिलापट्टे करोति, तादृशी पार्वती। हम्म? नाम तपः आचरन्ती पार्वती। हम्म।
सा अत्यंत हिमोत्किरानिलाः सहस्ररात्रिः निनाय। ऐसी पार्वती क्या कर रही हैं? अब रात्रियों को व्यतीत कर रही हैं। वो रातें कैसी हैं? अत्यंत हिमोत्किरा निलाह। अत्यंत का अर्थ कहते हैं जहाँ अंत ना हो, अंत का भी अतिक्रमण कर दिया हो। एक अंत होता है, आदि होता है, मध्य होता है, अंत होता है। तो जो अंत को भी अतिक्रमण कर दे, अंत का भी अतिक्रमण कर दे, अत्यंत। तो इसका अर्थ निकालते अत्यधिक, अतिशय। तो अत्यंत अत्यधिक जो हिमोत, हिमोत्कर अनिल है, हिमोत्कर है, तो हिमस्य नाम तुषार कणस्य, हिमकणस्य उत्किराः सन्ति। उत्किराः नाम उत्थापकाः, हम्म, उत्क्षेपकाः, हम्म, अनिलाः, वायवः, यत्र तादृशी ही रात्रिः निनाय। ऐसी रात्रियों को व्यतीत करती हैं पार्वती जो अत्यधिक हिम के, हिम कण को फेंकने वाली, हिम कण को बरसाने वाली वायुओं से युक्त रात्रियों को व्यतीत करती। तो ऐसी रात्रि थी जिसमें हिमकणों की वर्षा करने वाली वायु हुआ करती। ठीक है, तो हिमस्य उत्किराः, उत्क्षेपकाः, उत्थापकाः, वर्षकाः, अनिलाः, वायवः यासु रात्रिषु ताः रात्रिः। पुनः कैसी हैं? एक विशेषण दिया है सहस्य रात्रि। ऐसी कौन है? सहस्य, सहस्यस्य रात्रि। सहस्य नाम पौष मासः, पूष की। तो पौष्यस्य, पौष मासस्य रात्रिः, न केवलं ज्येष्ठ मासस्य अपितु पौष मासस्य, पूष माह की रात्रि ही, रातों को। ठीक है, कैसे व्यतीत करती थी? तो एक विशेषण दे रहे हैं पार्वती जी का उदवास तत्परा। पार्वती जी का विशेषण उदवास तत्पर, जो उद नाम उदके, उदके जले वासः वर्तते। तो उदके वासः, उदवासः तत्र तत्परा मग्ना सिद्धा। तो उदक वास क्रियायाम सन्नद्धा, जलाधिवास जल समाधि रूप वासे सिद्धा वर्तते इति आशयः वर्तते। उदक वा, उदवास तत्परा इत्यस्य अर्थः सा जल, जल समाधिं स्वीकरोति, जल समाधि, जल समाधिस्था।
हम्म? उदवास तत्परा। सा पुनः किं कीदृशी वर्तते? पुरः स्वसम्मुखे वियुक्ते, वियुक्त वियुक्ता नाम विरही, तो वियुक्ते नाम विरहिणी, विरहात् दुखिते, वियोगात् दुखिते, कौन है ऐसे? परस्पराक्रंदिनी चक्रवाकयोः मिथुने। परस्परम अन्योन्यम, एकः अपरम अपरः अपरम, तो परस्पर सहचरत्वे आक्रंदनी आक्रंदिनी, आक्रंदनम, आक्रंदनम नाम क्रोशनम, विलपनम, विलाप, विलाप कार्यम विधायिनी कुर्वती। हम्म कह चक्रवाकयो मिथुने, तो चक्रवाक चक्रवाकी द्वयोः, चक्रवाकयो नाम सब षष्ठी द्विवचन है तो दो हैं, दो चक्रवाक नहीं है, चक्रवाकी भी है और चक्रवाक भी है, चक्रवा चकवी, तो चक्रवाकयोः क्रौंच पक्षी विशेषयोः मिथुने युगले। कैसा था क्रौंच पक्षी का जोड़ा? जो परस्पर आक्रंद वियुक्त था, एक दूसरे का बिछड़ने का गम सता रहा था, वियुक्त था, और परस्पर जो आक्रंदन कर रहा था, आक्रंदनशीले, परस्पर परस्पर आक्रंदन विलापन शीले, विलाप कर रहा था, विलाप कारी था जो, ऐसा जो चक्रवाक और चक्रवाकी का क्रौंच, क्रौंची का जो मिथुन था, युगल था जोड़ा, उस ऐसे जोड़े पर कृपावती, कृपावती नाम कृपया विष्टा, कृपाविष्टा, ठीक है, तो कृपावती नाम दयावती, दयावती, कृपा वर्तते यस्याम सा भवति कृपावती, कृपालु पुल्लिंगे तो कृपावती नाम दया भाव विभाविता, दया भाव विह्वला, हम्म वर्तमाना स्थिता निनाय रात्रिकालम, रात्रीणाम कालम निनाय नाम अयापयत, यापितवती इत्यर्थः। अब देखिए बहुत सुंदर प्रसंग है, अब हिंदी में बता देते हैं, संस्कृत में आ ही गया होगा। अब एक बार यदि संस्कृत में देखना है तो पुनः बोलते हैं, सा सा घोर तपस्यां संपाद संपादनशीला हिमो अत्यंत हिमोत्किरानिलाः सहस्य रात्रिः। तो अत्यंतम अत्यधिकम हिमपात वर्षण शीलासु वायुयुक्तासु रात्रिषु सहस्य पौषमास संबंधिनीषु रात्रिषु हम्म, वर्तमाना। उदवास तत्परा। उदके वासः तत्र तत्परा। उदके वासा नाम जलवासे तत्परा मग्ना जलवास नाम जल समाधि स्थिता जल समाधि स्थिता। हम्म? किम करोति जल उदवास तत्परा? हम्म। एतादृशी पार्वती। पुरः स्वसम्मुखे स्वसमक्षम निज समक्ष समक्षम वियुक्ते परस्परा क्रंदिनी चक्रवाकयोः मिथुने। भावी यद दुखम वर्तते, जो होने वाला दुख है, परस्पर वियोग रूपम भावी यद दुखम तस्माद् वियुक्ते तस्माद् वियुक्ते विरहिणी विप्रयुक्ते दुखिते परस्पराक्रंदिनी परस्पर विलाप कार्य कारिणी हाँ, विलाप क्रिया कारिणी चक्रवाकयोः क्रौंच पक्षिणोः क्रौंच पक्षिणोः मिथुने युगले कृपावती दया भाव विह्वला दया भावं प्रदर्शयन्ति इति कृपावती। ताः रात्रिः निनाय। तत्तपस्यायाः रात्रिः रात्रिकालान् हम्म, निनाय नाम यापितवती व्यतीतवती। ये अर्थ हुआ। हिंदी में यदि कहेंगे तो पूर्वोक्त पार्वती जिन्होंने अत्यधिक हिमपात को बरसाने वाले ऐसी वायुओं से युक्त सहस्य मतलब पौष मास की रात्रि को कुछ इस तरह बिताया, जो कि पार्वती जल में जल समाधि लेने वाली, जल समाधि को लगाई हुई, ठीक है?
पुरः मतलब सम्मुख, एक दूसरे से अलग हुए हुए, अलग हुए अलग हुए, अलग होने से परस्पर चिल्ला रहे हैं, विलाप कर रहे हैं, विलाप करने वाले। चकवा चकबी इस पक्षी विशेष के मिथुने मतलब युगल पर हम्म चकवा चकवी दंपति पर कृपावती दया भाव को दिखाती हुई, निर्मात्सर्य भाव को दिखाती हुई रात्रियाँ व्यतीत करती थी। ये हिंदी भावार्थ। इदानीं किंचित विशिष्टम अन्विष्यामः। अत्र कविः पार्वत्यां स्वलक्ष्य साधिकायां तपस्यायां मग्नायां पार्वत्यां जीव मात्र जीव मात्रं प्रति कीदृशः स्नेहः आसीत्, सापि सेवा एव, सापि साधना एव इति भावः पार्वत्यां कविना दर्शितः। यदि इदं विद्मः कश्चित् जनः निज स्वार्थ साधनार्थम् अथवा स्वीय लक्ष्य प्राप्त्यर्थम् अनुकूलान् उपायान् अनुतिष्ठते। तया वेलया सः तथा भूतः मग्नः भवति जन सामान्यादपि जुगुप्सति। जन सामान्य से भी घृणा करने लगता है, समझने नहीं लगता है किसी को भी। किंतु ये तो हुई शरीरधारियों की स्थिति, मानवीय स्थिति, मानवीय स्थिति। किंतु यहाँ पार्वती जी अपनी लक्ष्य की सिद्धि के लिए जो भी समुचित उपाय हो रहे हैं वो तो कर ही रही हैं, साथ में वो एक मानवता को भी पहचान रही हैं कि सूर्य के निकलने से जो क्रौंच पक्षी मात्र परस्पर आनंदित होने लगते थे, सम्मिलित होने लगते थे, वही सूर्यास्त के समय संध्या काल में वो जब दोनों पक्षी आपस में बिछड़ने लगते हैं और उनके विलाप को देख करके भी ऐसी पार्वती जी जिन्होंने संसार के मोह ईर्ष्या आदि गुणों को त्याग दिया है, उस परब्रह्म को प्राप्त करने के लिए जो तत्पर हैं, किंतु वह मानवता से उस पक्षी मात्र पर भी दया भाव से देख रही। तो ऐसी भावना से विभावित जो है पार्वती, साधारण होते हुए असाधारण है और जनमानस पर कृपा करने वाली थी। साधना थी मुनियों के जैसे और भावना थी जनमानस जैसे। ठीक है, ये कवि बताना चाह रहे हैं। ऐसी पार्वतियों ने, ऐसी पार्वती ने रातों को व्यतीत किया। वो रातें सामान्य नहीं थी। जैसे ही शाम होती थी, एक तो पौष की मास, निरंतर वृष्टि इत्यादि हो रही थी, फिर पौष की मास हो रही थी, पौष की मास की रात्रि थी, ठीक है, और जल में वास करती थी, शाम तक समाधिस्थ रहती थी, और फिर पश्चात पक्षियों के कलरव की गुंजा समाप्त हो जाती थी। कुछ वियुक्त पक्षियों के असह्य शब्द को, पीड़ा को सहन करती हुई अपने लक्ष्य की सिद्धि करती थी। ऐसी पार्वती बता रहे। तो रात्रियाँ कितनी कष्टप्रद होंगी, ऐसा बता बताना चाह रहे हैं। ठीक है, हम्म। या हम व्याकरण अंशों को देखेंगे तो देखिए, हम पहले समास स्थल को सीमांकित करते हैं। अत्यंतम, अत्यंत हिमोत्किरानिलाह, ये रात्रि का विशेषण है, बहुव्रीहि समास है। तो अत्यंतम पद कैसे बनता है? अंतः नाम सीमा, तो अतिक्रामति सी अंतम इति अत्यंतम, अथवा अतिक्रांतम अंतम इति अत्यंतम। मालाम अतिक्रांतः अतिमालः, मालाम अतिक्रांतम अतिमालम बनता है। अत्यादयः क्रांताद्यर्थे होते हैं, ये प्रादि तत्पुरुष समास में आते हैं। ठीक है, तो अत्यंतम, इसका अर्थ होता है अत्यधिक, अतिशय, भृशम इत्यादि। अत्यंतम वर्तते हिमस्य उत्किराः, अत्यंत हिमोत्किराः। तो हिमोत्किराश्च अमी अनिलाः हिमोत्किरानिलाः। तो अत्यंत हिमोत्किरानिलाः यत्र अथवा यासु ताः ताः अत्यंत हिमोत्किरानिलाः, बहुव्रीहि समास।
पहले अत्यंत पद में कर लीजिए, प्रादि तत्पुरुष, फिर हिम और उत्कर का कर लीजिए, षष्ठी तत्पुरुष, तदुत्तरम च कर्मधारय समास कीजिए, फिर अंत में सभी पदों का बहुव्रीहि समास कीजिए। ठीक है? अनेक मन्य पदार्थ सूत्र से। सहस्य, सहस्यस्य रात्रयः, सहस्य रात्रयः, ताः सहस्ररात्रि। यहाँ षष्ठी तत्पुरुष कर दीजिए, ठीक है? फिर क्या है? उदवास तत्परा। उदवास तत्परा। उदके वासः उदवासः। ठीक है? ये हुआ सप्तमी तत्पुरुष। फिर तत्परा शब्द बनाइए। सह परः यस्याः सा तत्परा। तत्परा का अर्थ होता है क्रिया, क्रियान्वित या क्रियाशील, परायण हम्म, मग्न ये। तो उद उदके वासः उदवासः सह परः यस्याः सा तत्परा। तो उदवासे तत्परा इति उदवास तत्परा। ठीक है? समझ में आया? ये है। अब देखिए उदवास तत्परा हम्म। परस्परा क्रंदिनी परस्परम आक्रंदितुम शीलम यस्य तत् परस्पराक्रंदी। नपुंसकलिंग मिलेंगे तस्मिन परस्पराक्रंदिनी। ठीक है? ये हुआ। णिनि प्रत्यय करेंगे। आक्रंदितुम शीलम यस्य तत् आक्रंदिनी आक्रंदी। फिर सप्तमी एक वचन करेंगे विद्यार्थिनी आक्रंदिनी। ठीक है? हम्म। चक्रवाकयो जो शब्द है एक शेष समास हुआ है। तो चक्रवाकी च चक्रवाकश्च इति चक्र सूत्र है पुमान स्त्रिया। तो देखिए हम्म पुमान स्त्रिया सूत्र है, पुमान नाम पुरुषवाचक पदम स्त्रिया नाम स्त्रीवाचक पदेन सह समस्यते तर्हि पुमान एव अवशिष्यते। वो जो पुल्लिंग शब्द का पुल्लिंगा हाँ शब्द का स्त्रीलिंगांत शब्द के साथ यदि समास होता है तो वह जो समस्त पद है वो पुल्लिंग में ही रहेगा। माता च पिता च पितरौ कर देते हैं। करते हैं कि नहीं? ऐसे।
एक शेष। कृतद्धित समासासिक सनाद्यंत धातु रूपा पंचवृत्तियाँ पाँच वृत्ति हैं, कृदंत वृत्ति है, तद्धित है, एक शेष भी वृत्ति है। तो एक शेष वृत्ति में यह विषय आया है कि एक है नपुंसकम अनपुंसकेन, नपुंसकलिंग नपुंसकलिंग का शब्द अनपुंसकलिंग मतलब पुल्लिंग या स्त्रीलिंग में पढ़े गए शब्द से के साथ समास होता है तो नपुंसकलिंग में ही बचता है, ठीक है। एक शेष वृत्ति है। तो यहाँ इसलिए चक्रवाक योग कहा गया है, नहीं तो यदि स्त्रीलिंग होता तो चक्रवाक्य होता, नद्यो की तरह, ठीक है। हम्म। किस सूत्र से? पुमान स्त्रिया। अब जो परस्परा क्रंदिनी में जो आक्रंदी जो शब्द है सुप्य जातो ताच्छिल्य सूत्र श्रेणी प्रत्यय है। परस्पर जो शब्द है देखिए क्या है, कर्म व्यतिहारे सर्वनाम्नः द्विवाच्य सूत्र है। क्या है? कर्म व्यतिहारे को नाम व्यतिहारा, को नाम व्यतिहारा। व्यतिहार कहते हैं परस्पर करणम, एक दूसरे को भावित करना, परस्परम भावयंतः, एक दू जहाँ परस्पर मतलब एक दूसरे पर क्रियाशील हो रहे हैं, परस्पर करणम व्यतिहारा। तो कर्म व्यतिहारे जहाँ कर्म परस्पर करण अर्थ रूप गम्यमान होगा, इस अर्थ में वहाँ सर्वनाम यदि वाचक शब्द है तो उसकी जो है द्वि द्विरावृत्ति हो जाती है, उस शब्द की वीप्सा हो जाती है जिसे बोलते हैं। तो देखिए अन्य अन्य अन्योन्यम इतरत इतरत इतरेतरम परह परह परस्परम बनता है, ठीक है। तो कर्म व्यतिहारे सर्वनाम्नः द्विवाच्ये परस्परम, ठीक है, इससे होता है, इसलिए परस्परम आया है। अन्योन्यम, अन्योन्य जो बनता है, अन्य शब्द भी सर्वनाम में आता है, सर्विस उभय डतर डतम अन्य अन्यतर, ठीक है, पर भी आता है, इतर भी आता है। अब देखिए और क्या है, हम्म हम्म उद्वास तत्परा। यहाँ जो उद्वास जो शब्द बना है, एक पहले भी सूत्र आया था, आपने देखा था कि नौ शब्द दिए थे, वहाँ भी वास शब्द आया था। उन उक्त जो नौ शब्दों के रहने पर वास, ठीक है, उद शब्द को, उदक शब्द को उदादेश होता है। ठीक, यहाँ भी है, सूत्र है हम्म, पेशम वास वाहन दिशु च, पेशम वास वाहना दिशु च। इस इसमें यह कह दिया है कि पेशम वास, वाहन और है ना, और धी शब्द, ठीक है। यदि ये शब्द पूर्व में होते हैं या ये शब्द पर में होते हैं, इन शब्दों के रहने पर यदि उदक शब्द आया है, उदक शब्द के बाद में ये शब्द हैं, इनमें से कोई भी, तो उदक शब्द उदक नहीं रहेगा, उसको उद आदेश हो जाएगा। तो आप देखिए पेशम वास वाहनादिषु च, ठीक है। अब देखिए क्या है, उद वासः, पेशम वास वाहनादिषु आ गया वास शब्द, उद शब्द के बाद में है वास शब्द, ठीक है। तो जो उदक जो शब्द था उसको उदादेश हो गया, तो उदके वासः उदवासः। अब देखिए उदधि शब्द बोलते हैं, उदधि बोलते हैं कि नहीं, वहां उद उपसर्ग थोड़ी है वहां उदधि में, उदक शब्द है, धीयते अस्मिन् धी, ठीक है। तो देखिए उदक धी है, वहां पेशम वास वाहनादिषु इस सूत्र के अनुसार धी शब्द पढ़ा गया है, धी शब्द पर में होने के चलते उदक शब्द को उदधि बन गया है, ठीक है। ये हुआ है, इस सूत्र से हुआ है। अब देखिए हम्म, जो अनिल का विशेषण बताया उत्किराहा, इगु पदज्ञा प्री किरह कहा सूत्र है। इस सूत्र में कहा गया युगपद धातु, हम्म, ज्ञा धातु, प्री धातु, किर धातु, इन धातुओं से कह प्रत्यय होता है। जानाति इति ज्ञा बनाया, किरति इति किरह, तो उत्किरंती इति उत्किराहा, तो यहाँ उत्किराहा जो बना है उत्किरंती इति उत्किराहा, युगपदज्ञा प्रीकरह कह सूत्र से कह प्रत्यय हुआ है। तो उत्किरण उत्कीर्ण कारकाः, उत्थापकाः, प्रसारकाः, ये प्रक्षेपकाः, ठीक है। हिमस्य उत्किराः हिमोत्किराः, हिमान उत्किरंती हिमम उत्किरंती ऐसा नहीं करना, ठीक है। हम्म। हम्म। सहस्य जो शब्द है वो यहाँ एक आया है, पौषे तिष्य सहस्यौ द्वौ इत्यमरः। उस जो सहस्य जो शब्द है वो वहां पौष मास वाचक है। हम्म। एवं भवति व्याकरण दृष्ट्या विचारः।
एतद् अतिरिक्तः आशयः न अतिशयते, अतः एतावदेव उक्त्वा आशयम् अधिगतवद्भ्यः श्रुतवद्भ्यः सर्वेभ्यः शुभं धन्यवादांश्च वितीर्य वाचा विरमामि। आम्, वाचः विरमामि। धन्यवादः, नमो नमः। आचार्य अभवत् अस्ति। आं, धन्यवादः। आम्, प्रणामः।